तमिलनाडु हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद हुए Group Captain Varun Singh को आज भोपाल में पूरे सैन्य सम्मान के साथ आखिरी सलामी दी जा रही है। हेलीकॉप्टर हादसे में गंभीर रूप से घायल होने के बाद Group Captain Varun Singh ने करीब आठ दिन तक जिंदगी से जंग लड़ी, लेकिन इलाज के दौरान उन्हें बचाया नहीं जा सका और इस हादसे में cds bipin rawat समेत चौदह लोग शहीद हो गए थे। ये तस्वीरें आप देखिए, अंतिम विदाई की ये तस्वीरें, पूरा का पूरा शहर नम आंखों के साथ आखिरी सलाम करता हुआ Group Captain Varun Singh, जो कि पिछले आठ दिन से जिंदगी और मौत की जंग लड़ते रहे, लेकिन उन्हें बचाया नहीं जा सका और बुधवार को उनका निधन हो गया। हालांकि चौदह लोग कुल उस हेलीकॉप्टर में सवार थे। Mi 17V5 helicopter जो कि दुर्घटनाग्रस्त हुआ, हादसा बहुत भीषण था। कैप्टन varun Singh जो कि एकमात्र ऐसे रहे जो कि इस हादसे में बच गए थे, जिनका इलाज लगातार जारी था, लेकिन आखिरकार बुधवार को उन्होंने दम तोड़ दिया। मनोज इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। मनोज, तस्वीरें हम देख रहे हैं, हर कोई आखिरी सलाम करता हुआ और ये अंतिम विदाई यात्रा, इसके बाद कितने बजे अंतिम संस्कार का कार्यक्रम है?
बस अंतिम संस्कार अब होने वाला है, क्योंकि कल पहले उनके घर ले गए थे, जब एयरपोर्ट से सीधे varun Singh के घर ले गए, उसके बाद घर के बाद घर में सारे जो संस्कार होते हैं वो संस्कार कल ही हो गए थे। इसके बाद जो सेना, जो मिलिट्री हॉस्पिटल है, पार्थिव शरीर मिलिट्री अस्पताल में रखा गया था। और अब यहाँ पर देखिए पूरा सेना का सम्मान दिया जा रहा है। और ये भोपाल में जो बैरागढ़ है, बैरागढ़ के ईएमई सेंटर के पास जो सेना का मुख्यालय है, उसके पास में जो विश्राम घाट है, उसमें थोड़ी ही देर में अब varun Singh का अंतिम संस्कार होगा। और यहाँ पर तमाम लोग इकट्ठे हैं, सरकार के मंत्री आए हुए हैं, तमाम कांग्रेस और बीजेपी के नेता यहाँ पर अंतिम सलाम करने के लिए पहुंचे हैं। साथ ही साथ पूरे रास्ते में करीब एक किलोमीटर का ये जो अंतिम यात्रा थी varun Singh की, Group Captain Varun Singh की, उस अंतिम यात्रा में रास्ते भर फूलों की बारिश होती रही, लोग अंतिम सलाम करते रहे, एक, एक, एक बहादुरी को, एक वीरता को, शौर्य चक्र से सम्मानित हुए थे varun Singh। तो देखिए अब यहाँ पर तमाम जो सेना की तरफ से जो औपचारिकताएं होती हैं वो औपचारिकताएं पूरी हो रही हैं। साथ ही साथ जो एक पूरे सैनिक सम्मान के साथ varun Singh का यहाँ पर अंतिम संस्कार होना है।
बिल्कुल, पूरे राजकीय और सैन्य सम्मान के साथ अंतिम संस्कार अब कुछ ही क्षण में होने वाला है। एक किलोमीटर लंबी ये पूरी की पूरी अंतिम यात्रा रही, जहां हर कोई पहुंचा। तमाम औपचारिकताओं को पूरा करते हुए अब अंतिम संस्कार की वो तस्वीर भी सामने आएगी। कैप्टन varun Singh, जिसको लेकर पूरा देश दुआ कर रहा था, आठ दिन से वो लगातार जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहे थे। डॉक्टर्स की एक पूरी की पूरी टीम थी, जिनके हौसले की तारीफ करते हुए भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नजर आए थे कि उस जवान को बचाने के लिए जी जान डॉक्टर लगाए हुए हैं। लेकिन बुधवार को जब ये खबर आई तो हर कोई सन्न रह गया और कुछ ही देर में इनका अंतिम संस्कार किया जाएगा।
मनोज का एक बार फिर से रुख कर लेते हैं। मनोज, जब इनका पार्थिव शरीर यहाँ पर पहुंचा तो मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chauhan खुद पहुंचे, उन्हें नमन किया, लेकिन उनके परिवार से मुलाकात करने के बाद किस तरीके की मदद का आश्वासन दिया गया है, क्या कुछ संवाद रहा?
मुख्यमंत्री जब पहुंचे तो मुख्यमंत्री तो करीब दो किलोमीटर जब एयरपोर्ट से लेकर उनके घर के लिए जा रहे थे तो पूरे समय मुख्यमंत्री साथ रहे। और मुख्यमंत्री से जो News18 की बातचीत हुई तो मुख्यमंत्री ने इस बात का ऐलान किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि परिवार के लिए जो हर मुमकिन कोशिश होती है मदद की, वो हर मुमकिन कोशिश होगी, लेकिन अभी फौरी तौर पर उन्होंने कहा कि एक करोड़ रुपए की जो एक आर्थिक मदद है वो फौरन परिवार को मिलेगी। दूसरा, परिवार के किसी सदस्य को सरकारी नौकरी, क्योंकि एक सबसे बड़ा सवाल होता है कि देश की सेवा करते हुए सैनिक जो होते हैं, जैसे Group Captain Varun Singh का ही मामला हो कि देश की सेवा करते हुए अगर कोई शहीद हुआ है तो परिवार के एक सदस्य को एक नौकरी, ये एक अहम ऐलान किया। साथ ही साथ परिवार की जो सहमति लेकर उनकी एक जो इलाके में एक प्रतिमा लगाने की बात मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chauhan ने कही और उसके पीछे उनका तर्क है कि एक बार जो तस्वीर लगेगी तो वो इलाके के लोगों को, भोपाल के लोगों को हमेशा Group Captain Varun Singh की वीरता की, उनके शौर्य की गाथाओं की याद कराती रहेगी।
जी
तो इस तरह की तीन घोषणाएं, अहम घोषणाएं मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chauhan की तरफ से जब जो पार्थिव शरीर भोपाल पहुंचा था बेंगलोर से, बेंगलोर से जैसे ही भोपाल पहुंचा तो मुख्यमंत्री ने ये तीन अहम घोषणाएं परिवार की मदद के लिए की थी। लेकिन फिलहाल आप मेरे सामने देखिए कि जो अंतिम बड़ा एक भावुक क्षण है, क्योंकि उनका जो पार्थिव शरीर है वो रखा हुआ है और सेना अपनी, देखिए सेना की तरफ से तमाम अफसर आ रहे हैं, वो पुष्प चक्र अर्पित कर रहे हैं। भोपाल के बैरागढ़ का ये विश्राम घाट है और यहाँ पर एक एक करके सेना के जो तमाम अफसर हैं वो पुष्प चक्र, आखिरी नमन, आखिरी सलाम कर रहे हैं। आप इन तस्वीरों में इस भावुकता को आप समझ सकते हैं, क्योंकि varun Singh एक ऐसा नाम है जिस जो जिनका पूरा परिवार, उनके पिता कर्नल सेना में रहे, उनके जो भाई हैं वो नेवी में है, इसके साथ साथ एक पूरा परिवार जिसे कहें कि देश की सेवा में लगा हुआ था।
जी
तो पूरे भोपाल के लिए, सेना के इन अफसरों के लिए, सबके लिए एक बहुत ही भावुक क्षण है ये। और सभी अफसर आकर यहाँ पर हर किसी की इच्छा है कि वो आखिरी सलाम करे, उनको पुष्प चक्र अर्पित करे, उनके प्रति अपना जिसे कहें एक श्रद्धांजलि अर्पित करे।
बिल्कुल, कैप्टन varun Singh का पूरा का पूरा परिवार देशभक्त रहा है। उनके परिवार की कई पीढ़ियों ने, कई सदस्यों ने सेना में रहते हुए देश के लिए सेवाएं दी है और वरुण के इसी, कैप्टन varun Singh के इसी अदम्य साहस के लिए 15 अगस्त को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने शौर्य सम्मान प्रदान किया था। और मनोज, दो दिन पहले, दो दिन पह, दो महीने पहले जब कैप्टन varun Singh अपने घर लौटे थे अपने पिता से मुलाकात करने के लिए, तो हर किसी ने उनका जोर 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 शोर से उनका स्वागत किया था, उनका सम्मान किया था, लेकिन किसी ने कल्पना नहीं की थी कि अब जब वो लौटेंगे तो उनका पार्थिव शरीर लौटेगा।
वाकई भोपाल के लोग तो इस बात की कल्पना नहीं करते, कर सकते। भोपाल क्या पूरा हिंदुस्तान इस बात की कल्पना नहीं कर सकता, क्योंकि वरुण सिंह की कुछ बातें यहाँ के उनके दोस्त, उनके रिश्तेदार जब उनसे बातचीत होती है तो वो बताते हैं कि वरुण सिंह भोपाल उनका जो जो उनके पिताजी रिटायर होने के बाद सेना में कर्नल थे, रिटायर होने के बाद भोपाल में बस गए थे। उसके बाद वरुण सिंह का भोपाल आना जाना होता रहता था और आने जाने की एक बड़ी वजह यह भी थी कि दो हज़ार आठ में वरुण सिंह की जो शादी है वो इंदौर में हुई थी, तो इंदौर उनकी ससुराल थी।
हम्म।
तो इन दो शहरों से वरुण सिंह का नाता जाहिर तौर पर अच्छा खासा नाता था इंदौर और भोपाल से। और एक बात जो बताते हैं, इंदौर से कुछ लोग उनके रिश्तेदार, उनके करीबी लोग आए हुए थे, भोपाल के उनके करीबी थे। जब उनका पार्थिव शरीर पहुंचा, बहुत ही भावुक माहौल था। तो उस समय जब उनसे बातचीत हो रही थी तो वो एक चीज़ बता रहे थे कि वरुण सिंह ने कहा था कि जो शौर्य चक्र मिला है, जो शौर्य चक्र का जो जश्न मनाने का कहा, उन्होंने कहा था कि अब की बार कोरोना की वजह से बीच में उसका जश्न वो नहीं मना पाए थे, तो कहा कि मैं शौर्य चक्र का जश्न जल्दी आऊँगा और इंदौर में इसके लिए हम इसका इसको सेलिब्रेट करेंगे। तो ये चीज़ उन लोगों के लिए, मतलब वो वक्त, वो पल, वो लम्हे जब ये शब्द कहे गए, ये अल्फाज कहे गए, तो उनके लिए आज भी वो याद आते हैं, सबकी आंखें नम होती हैं।
हम्म।
तो ये एक अहम बात है कि इंदौर और भोपाल के उनके करीबी रिश्तेदार, उनके दोस्त, उनके परिवार के लोग, माँ माँ ने कल बहुत बहादुरी दिखाई, माँ ने बहुत नम आंखें थी, लेकिन माँ माँ एक बात बार बार कह रही थी कि मेरा बेटा सेना के लिए पैदा हुआ था, मेरा बेटा देश की सेवा करते हुए, जाबाज बेटा देश की सेवा करते हुए चला गया।
जी
तो माँ की नम आंखें ये बातें कह रही थी।
बिल्कुल, दुख के साथ साथ उस गौरव की अनुभूति भी हर कोई कर रहा है। कैप्टन वरुण सिंह का अंतिम संस्कार अब कुछ ही देर में होगा, लेकिन इनके परिवार के बारे में अगर जानना चाहे मनोज, आप बता पाए तो अपने पीछे अपने परिवार के किन किन सदस्यों को वो छोड़कर गए हैं? जी मनोज।
साथ ही साथ एक बेटी अपने पीछे बुजुर्ग माँ बाप तो हैं ही Group Captain Varun Singh के, इसके साथ साथ उनका एक बेटा है, एक बेटी है, दोनों छोटे बच्चे हैं। और दोनों छोटे बच्चों को कल जब जब उस वक्त देखना, मतलब देखने वाले के लिए भी उतना ही दुख का, अफसोस का विषय था जब वो साथ में खड़े हुए थे, उनके पिता का पार्थिव शरीर साथ में लेकर यहाँ पर बेंगलोर से यहाँ पर आए हुए थे और जब सामने खड़े हुए थे तो परिवार है, परिवार में साथ में बुजुर्ग माँ बाप हैं, नाते रिश्तेदार भी हैं, इंदौर में उनकी ससुराल है, तमाम उनके ससुराल से तमाम लोग यहाँ पर आए हुए थे। और अभी आप सामने इन तस्वीरों में जो देख रहे हैं, सेना के अफसर लगातार एक के बाद एक, ये ऐसे भावुक क्षण है कि हर अफसर, सेना का हर शख्स जो है, हर जवान, हर अफसर चाहता है कि वो आखिरी सलाम करे, उनकी वीरता को नमन करे। और यहाँ पर एक एक करके आप देखिए, पुष्प चक्र लेकर सेना के जो अभी सर्विंग ऑफिसर हैं वो आ रहे हैं, साथ ही साथ जो जो रिटायर हो गए हैं वो लोग भी यहाँ पर पुष्प चक्र अर्पित करने के लिए जो भोपाल में ये अभी सेंटर के पास विश्राम घाट है, यहाँ पर अपने अंतिम सलाम करने के लिए Group Captain Varun Singh की शौर्य को सलाम करने के लिए यहाँ पर तमाम लोग आ रहे हैं। तो ये एक वरुण सिंह की गाथा, भोपाल की वीरता की इन गाथाओं में हमेशा के लिए लिखी रहेगी। और यही बात है जो मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chauhan ने भी जब इस बात का ऐलान किया कि उन जहाँ वो उनका घर है उस घर के पास ही उनकी एक प्रतिमा लगाई जाएगी। चूँकि उनका घर भोपाल के ईएमई सेंटर जो सेना का यहाँ पर हेडक्वार्टर्स है उसी के पास ही उनका घर है, तो जो प्रतिमा लगाई जाएगी उस जगह का चयन करके सिर्फ भोपाल के लोगों को इस बात का एहसास कराना, भोपाल के लोगों को हमेशा इस बात का याद रखना कि कैसे वरुण सिंह अपनी वीरता के लिए देश की सेवा करते हुए गए, कैसे वरुण सिंह ने देश की सेवा की और कैसे वरुण सिंह का एक बात और यहाँ के लोग जिक्र करते हैं, उनके रिश्तेदार, उनके जानने वाले, कि वो गगनयान, उनको एक जो एस्ट्रोनॉट बनने की भी बड़ी ख्वाहिश थी और इसके लिए बाकायदा उन्होंने गगनयान के लिए अप्लाई भी किया था, अर्जी भी दी थी। तो आगे अपना करियर वो एक, एक अच्छे एस्ट्रोनॉट के रूप में भी देखते थे। सेना में साथ ही साथ जो मुश्किल क्षणों में लोग शौर्य चक्रियों ने इस बात के लिए मिला था कि वो अपनी जो वीरता इसी बात के लिए जाने जाते थे कि उनके पास इस बात की एक्सपर्टीज़ है, इस बात का विशेषज्ञता है कि वो बहुत अच्छे से अपनी, अपने काम को अंजाम देते हैं। तो यही इसी शौर्यता को, इसी वीरता को, इसी उनकी जो जाबाज ग्रुप कैप्टन विक्रम सिंह को इसलिए पूरा भोपाल सलाम कर रहा है, पूरा देश सलाम कर रहा है। और यहाँ सेना के अफसर एक एक करके आप तस्वीरों में जो देख रहे हैं, एक एक करके उनके पार्थिव शरीर को अंतिम सलाम कर रहे हैं।
बिल्कुल, सेना के रिटायर्ड अफसर, मौजूदा अफसर, जो कि हर कोई नम आंखों के साथ उन्हें अंतिम सलामी देते हुए, उन्हें आखिरी सैल्यूट करते हुए, उनके अदम्य साहस, उनके शौर्य को हर कोई याद कर रहा है और पूरा का पूरा शहर मानो सड़क पर उमड़ आया है उनके अंतिम दर्शन करने के लिए, क्योंकि इससे पहले वो तस्वीरें भी हमने आपको दिखाई जब एक किलोमीटर लंबी अंतिम विदाई यात्रा की शुरुआत की गई। हर कोई आखिरी दर्शन कर लेना चाहता था और इसी वजह से हर कोई वहां पर मौजूद भी रहा। और अब अंतिम संस्कार से पहले पुष्प अर्पित करते हुए सेना की ये तमाम अफसर, रिटायर्ड ऑफिसर्स जिनकी तस्वीर इस वक्त आप देख रहे हैं, कैप्टन वरुण सिंह जो कि एकमात्र ऐसे रहे थे हेलीकॉप्टर हादसे में जो कि बचे थे, उनका शव जो है 45% तक जल चुका था, लेकिन डॉक्टर्स आखिरी दम तक, आखिरी समय तक उन्हें बचाने का प्रयास करते रहे। पूरा देश उनके स्वस्थ होने की कामना कर रहा था, दुआ कर रहा था, लेकिन नियति को कौन टाल सकता है। बुधवार दोपहर में उनके निधन की खबर सामने आई और अब कुछ ही देर में उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। तस्वीरें लगातार हम आपको दिखा रहे हैं। आठ तारीख को ये देश का सबसे बड़ा हादसा हुआ और पूरा देश सकते में आ गया। जिस हेलीकॉप्टर में ये लोग सवार थे। कुल चौदह लोग सवार थे, जिनमें से तेरह जवान शहीद हो गए थे, जिसमें cds bipin rawat भी थे, उनकी पत्नी मधुलिका भी थी और केवल Group Captain Varun Singh ही बचे थे इस हादसे में। लेकिन अब वो भी हमारे बीच में नहीं रहे और कुछ ही देर में उनका अंतिम संस्कार। मनोज का एक बार फिर से रुख कर लेते हैं। मनोज, पूरा का पूरा परिवार जिस हिम्मत के साथ यहाँ पर जुटा हुआ है, क्योंकि आप भी बता रहे थे कि उनकी माँ ने दिलेरी दिखाते हुए कहा कि मेरा बेटा जो कि देश के लिए जीता था और देश के लिए ही शहीद हुआ है, आज वो गौरवपूर्ण क्षण में महसूस कर रही हूँ। दुख तो है, लेकिन इस बात का सुकून है कि देश की सेवा में ही मेरा बेटा शहीद हुआ।
एक एक माँ के लिए बड़े ऐसे हालात होते हैं, इन क्षणों को दरअसल शब्दों में बयान करना भी बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि एक माँ के लिए एक तरफ बेटा होता है और दूसरी तरफ माँ को अपने बेटे की जो पैशन है, बेटा क्या करना चाहता था, बेटे का बचपन से क्या करने की इच्छा थी और बेटा कैसे अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए सेना में गया था, तो माँ को वो सारी चीज़ें एक एक चीज़ अच्छे से पता है। तो माँ इसलिए इस बात को कहती है कि मेरा बेटा सेना के लिए पैदा हुआ था, मेरा बेटा एयरफोर्स के लिए पैदा हुआ था और मेरा बेटा एयरफोर्स में काम करते हुए अपने फ़र्ज को अंजाम देते हुए चला गया। ये माँ की एक तरफ बहादुरी है, लेकिन दूसरा मैं साथ में एक बात आपसे और कह रहा हूँ कि वो नम आंखें हैं, क्योंकि एक माँ ने अपना बेटा भी खोया है, ये भी एक सच्चाई, और एक माँ अपने बेटे को खोने का वो दुख है, उसका तो किसी भी तरह शब्दों में अल्फाजों में बयान करना बहुत मुश्किल है। लेकिन ये बात माँ कहती हैं, हिम्मत दिखाती हैं, अपने आप को ढांढस शायद दे रही होंगी ये कहकर कि मेरा बेटा सेना के लिए पैदा हुआ, मेरा बेटा एयरफोर्स के लिए पैदा हुआ, मेरे बेटे का बचपन से एक पैशन था। और बेटा क्या, पूरा परिवार, आप देखिए माँ के सामने तो उनका दूसरा बेटा अभी नेवी में काम कर रहा है, माँ के सामने उनकी खुद के जो पति हैं वो जो कि सेना से ही रिटायर हुए हैं बतौर कर्नल, तो माँ को अपने परिवार का पूरा इतिहास पता है कि पूरा परिवार सेना के लिए किस कदर पैशन रखता है, किस कदर सेना में काम करने के लिए तैयार रहता है। और अभी देखिए, अभी भी सिलसिला जारी है, आप तस्वीरों में देखिए कि सामने अभी सेना के जो अफसर हैं भोपाल ईएमई सेंटर से, वो अभी पुष्प चक्र अर्पित कर रहे हैं Group Captain Varun Singh को, varun Singh की वीरता को सलाम कर रहे हैं। और ये भोपाल, पूरा भोपाल के एक जो भीड़ जो है, जो एक किलोमीटर का जो अंतिम सफर था Group Captain Varun Singh का, जिसमें बीच बीच में वंदे मातरम, Group Captain Varun Singh अमर रहे और भारत माता की जय, जब वो नारे लग रहे थे और माँ ने भी ये बात कही थी। अभी आप तस्वीरों में सामने देखिए कि जो भोपाल के मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से जो मध्य प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री हैं विश्वास सारंग, वो अंतिम जो विदाई दे रहे हैं, पुष्प चक्र अर्पित कर रहे हैं, वीरता को सलाम कर रहे हैं Group Captain Varun Singh की। और आप इन क्षणों को समझ सकते हैं, क्योंकि यहाँ देखिए इस एक जगह पर जाकर पार्टी politics खत्म हो जाती है। क्योंकि मैं तस्वीरों में आपको सामने दिखाऊंगा कि ये मध्य प्रदेश के अभी अगर जो चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग गए तो उनके ठीक साथ अभी जो खड़े हुए हैं वो हैं पीसी शर्मा, वो भी मध्य प्रदेश के पूर्व मंत्री हैं, भोपाल में कांग्रेस के पुराने नेता हैं और वो भी मध्य प्रदेश की इसके पहले की जो कांग्रेस की सरकार थी उसमें मंत्री थे। तो एक जगह जो होती है जहाँ बीजेपी और कांग्रेस खत्म हो जाती है, जहाँ पार्टी खत्म हो जाती है, जहाँ सिर्फ देश सबसे आगे होता है और सारे समाज के तमाम वर्ग, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, उस अंतिम यात्रा में कोई ऐसा शख्स नहीं था जो उस अंतिम यात्रा में शामिल ना हुआ हो, जिसने अपने पुष्प चक्र अर्पित ना किए हो। देखिए पीसी शर्मा ये मध्य प्रदेश के पूर्व मंत्री हैं, कांग्रेस सरकार में उस समय मंत्री रहे और ये अपने पुष्प चक्र अर्पित कर रहे हैं, अंतिम सलाम दे रहे हैं वीरता को, Group Captain Varun Singh की वीरता को सलाम कर रहे हैं। तो जो मैं आपको जिक्र कर रहा था कि माँ को दरअसल माँ अपने आप को भी ढांढस ही देती है ये कहकर कि हाँ मेरा बेटा सेना के लिए पैदा हुआ, और इस बात को अच्छी तरह समझती हैं कि उनके बेटे का पैशन सेना में काम करने का था और कैसे बेटा शौर्य चक्र से जब सम्मानित हुआ था तो वो भी एक पैशन ही था, क्योंकि varun Singh के लिए सेना में काम करना नौकरी नहीं थी, सिर्फ नौकरी नहीं कर रहे थे वो, साथ ही साथ उनका एक पैशन जो है वो पैशन शौर्य चक्र के रूप में दिखा था। वही पैशन इस बार जब कुन्नूर में हादसा हुआ तब Group Captain Varun Singh का दिखा कि वो अपने काम को सिर्फ नौकरी के लिए नहीं, अपने काम को एक पैशन की तरह, एक जज्बे और जुनून के साथ करते थे।
बिल्कुल, और तस्वीरें लगातार हम देख रहे हैं कि हर एक राजनीतिक पार्टी के नेता, गणमान्य लोग यहाँ पर पहुंच रहे हैं। हर किसी की आंखें नम हैं क्योंकि कैप्टन varun Singh के लिए हर कोई दुआ कर रहा था।